सो, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोबाइल रिचार्ज की एक न्यू ट्रिक के बारे में। अगर आप एक मोबाइल फोन यूजर हैं तो आप अपने मोबाइल फोन में किसी न किसी कंपनी के एक सिम कार्ड को जरूर यूज करते होंगे। और दोस्तों उस सिम कार्ड में आप लोग हर महीने कोई ना कोई रिचार्ज प्लान जैसे कि दो सौ उनतालीस रुपए या फिर दो सौ निन्यानवे रुपए के रिचार्ज प्लान को आप अपने नंबर पर करते ही होंगे। लेकिन दोस्तों जब आप लोग कोई भी रिचार्ज अपने नंबर पर हर महीने कराते हैं तो आपको ऐसे में पूरा का पूरा अमाउंट देना होता है, तो ऐसे में आपका जो रिचार्ज है काफी ज्यादा महंगा होता है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को रिचार्ज से रिलेटेड एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप लोग कोई भी रिचार्ज काफी कम पैसों में काफी आसान तरीके से करा सकते हैं। तो किस तरह से आपको किसी भी कंपनी के सिम कार्ड में काफी सस्ता रिचार्ज कराना है, इसकी कंप्लीट जानकारी के लिए इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट एंड तक जरूर देखें। और इससे पहले अगर आपने Telecom Info यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी बहुत सारी टेलीकॉम से जुड़ी वीडियोस मिलती रहती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। रिचार्ज सो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को मोबाइल रिचार्ज से रिलेटेड जो भी ट्रिक बताने वाला हूँ, ये ट्रिक जो है जितने भी टेलीकॉम कंपनियां हैं, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया, रिलायंस जियो, इन सभी टेलीकॉम कंपनियां में काम करेगी। तो आपकी सिम कार्ड चाहे किसी भी कंपनी की हो, आप इस ट्रिक का यूज करके काफी सस्ते में अपना रिचार्ज कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल करना क्या है, अपने फोन के मैसेज बॉक्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक मैसेज को टाइप करना है। मैसेज में आपको सिंपल टाइप करना है कैपिटल लेटर में पी ओ आर टी, इसके बाद स्पेस और इसके बाद आपको अपने उस मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है। इतने मैसेज को टाइप करने के बाद अब आपको इस मैसेज को सेंड करना है वन नाइन डबल जीरो यानी कि उन्नीस सौ पर। इस मैसेज को सेंड करने के लिए आपके सिम कार्ड में कोई ना कोई एक रिचार्ज प्लान होना चाहिए। जैसे ही आप लोग इस मैसेज को सेंड करते हैं, मैसेज को सेंड करने के दो से तीन मिनट के अंदर आपके फोन पर कंपनी की तरफ से एक मैसेज रिसीव हो जाएगा, जिसमें कि आपका जो भी पोर्टिंग कोड रहेगा वो आ जाएगा और मोबाइल नंबर भी आपका शो हो जाएगा। इसी के साथ आपको दूसरा एक मैसेज देखने को मिलेगा जिसमें कि आपको एक Recharge Offer मिलेगा, जिसमें कि आपसे बोला जाएगा कि आपको दो सौ नौ रुपए के रिचार्ज प्लान में अनलिमिटेड कॉलिंग की सुविधा मिलती है। इसी के साथ वन जीबी का डेटा आपको पर डे मिलता है और इस रिचार्ज प्लान की वैलिडिटी आपको मिलती है पूरे अट्ठाईस दिनों के लिए। और दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, एयरटेल और वीआई के सिम कार्ड में अगर आप लोग वन जीबी का डेटा और अनलिमिटेड कॉलिंग से रिचार्ज प्लान आप लोग करना चाहते हैं तो आपको दो सौ पैंसठ रुपए देने होते हैं। तो इस तरह से आपका जो रिचार्ज है दो सौ नौ रुपए में ही ये दो सौ पैंसठ वाला हो जाएगा। और दोस्तों इसके बाद आपके सिम कार्ड में कस्टमर केयर की तरफ से उसी कंपनी की एक कॉल आएगी और जिसमें कि कस्टमर केयर जो पर्सन रहेगा वो आपसे पूछेगा कि आप अपने नंबर को एक ऑपरेटर से दूसरे ऑपरेटर में पोर्ट क्यों कराना चाहते हैं, क्योंकि आपने अभी जो मैसेज सेंड किया है इस मैसेज को तभी सेंड किया जाता है जब आप अपने नंबर को पोर्ट कराते हैं एक ऑपरेटर से दूसरे ऑपरेटर में। तो कस्टमर केयर का जो पर्सन रहेगा वो यही समझेगा कि आप अपने नंबर को पोर्ट कराना चाहते हैं दूसरे किसी कंपनी में। तो जब वो पर्सन आपसे पूछेगा कि आप क्यों पोर्ट कराना चाहते हैं दूसरे कंपनी में, तो आपको सिंपल उस पर्सन को, कस्टमर केयर के पर्सन को आपको बता देना है कि इस कंपनी में हमें काफी ज्यादा महंगे महंगे रिचार्ज मिल रहे हैं, जिसकी वजह से हम अपने नंबर को पोर्ट करा रहे हैं दूसरे कंपनी में।
तो कस्टमर केयर जो पर्सन रहेगा वो आपको काफी ज्यादा अच्छे अच्छे काफी सस्ते सस्ते रिचार्ज प्लान की डिटेल्स दे देगा। तो उनमें से कोई भी एक रिचार्ज प्लान सिलेक्ट करके आप अपने नंबर पर रिचार्ज काफी सस्ते में करा सकते हैं। सो यहाँ पर जो सस्ते रिचार्ज प्लान को कराने की जो ट्रिक है ये सिर्फ एयरटेल, वोडाफोन आइडिया और बीएसएनएल में काम करती है। जियो कंपनी की तरफ से कॉल तो आती है लेकिन यहाँ पर सस्ते रिचार्ज प्लान को नहीं दिया जाता है। सो दोस्तों अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आने वाली ऐसी किसी टेलीकॉम से जुड़ी वीडियो के साथ।